कोरोना महामारी के चलते हिमाचल प्रदेश में स्कूल कॉलेज बंद है। स्कूल कॉलेजों में बच्चे तकनीक की मदद से अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। इन दिनों कोरोना महामारी के दौर में ऑनलाइन तकनीक शिक्षा ग्रहण करने वाले छात्रों के लिए मददगार साबित हो रही है। समूचे प्रदेश की तरह Solan जिला में भी बच्चे ऑनलाइन पढ़ाई पूरी कर रहे हैं। अध्यापक बच्चों को व्हाट्सएप के माध्यम से कार्य दे रहे हैं और बच्चे उस कार्य को व्हाट्सएप के ही माध्यम से अध्यापकों को चेक भी करवा रहे हैं। कोरोना महामारी के चलते स्कूल कॉलेज बंद है, जिसके चलते तकनीक के सहारे बच्चों को पढ़ाया जा रहा है। कई अध्यापक कड़ी मेहनत कर बच्चों को लिंक भेजकर ऑनलाइन ही टेस्ट भी ले रहे हैं। Solan जिला के धरोट गाँव की दसवीं कक्षा की छात्रा वंदना शर्मा ने बताया कि उन्हें अध्यापकों द्वारा ऑनलाइन तरीके से पढ़ाया जाता है। उन्होंने कहा कि उनके ऑनलाइन टेस्ट भी हो रहे हैं। विद्यार्थियों का कहना है कि अध्यापकों द्वारा उन्हें जो कार्य दिए जा रहे हैं, उसे पूरा कर अपनी पढ़ाई को जारी रखे हुए हैं। इन विद्यार्थियों का कहना है कि ऑनलाइन पढ़ाई से उनकी पढ़ाई पर नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ेगा।
मेरा नाम वंदना शर्मा है, मैं गुगाघाट स्कूल की छात्रा हूँ। आजकल कोरोना महामारी के चलते हमें अध्यापक फ़ोन पर डिजिटल के माध्यम से कार्य दे रहे हैं और हम उन्हें डिजिटल के माध्यम से कार्य दिखा रहे हैं। मैं आशा करती हूँ कि ये कोरोना महामारी जल्द से जल्द ठीक हो जाए। हमें सोशल डिस्टेंसिंग बनानी चाहिए।
मेरा नाम महक शर्मा है, मैं सातवीं कक्षा में पढ़ती हूँ। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोरोना वायरस के चलते सरकार ने हमें छुट्टियाँ की है, इसीलिए अध्यापक हमें डिजिटल तरीके से घर पर ही पढ़ा रहे हैं और हमें हम डिजिटल तरीके से पढ़ रहे हैं। हमें मैं आपको संदेशा देना चाहती हूँ कि हमें सरकारों के रूलों का पालन करना चाहिए, जैसे सोशल डिस्टेंस, और हमें बाहर नहीं जाना चाहिए। अगर हम कहीं बाहर जाएँ तो हमें मास्क लगा कर जाना चाहिए।
मेरा नाम पुष्कर है, मैं दूसरी कक्षा में पढ़ता हूँ। कोरोना वायरस महामारी हमारे को मैम घर पर काम देते हैं और हम फ़ोन पे चेक कराते हैं। हम छुट्टियों होने पर घर पर काम करते हैं और पढ़ाई करते हैं।
Bureau report, city channel, Solan.